सो बिना टाइम वेस्ट किए जल्दी से पहुंचते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो बहुत ज़्यादा लोगों ने हमें पूछा है कि आपको Interview में क्या पूछा था, आपका Interview प्रोसेस कैसा था, क्या नहीं गया था। तो मैं फटाक से बता देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने कुछ लिख के रखा है। तो फर्स्ट राउंड जो था, मतलब राउंड हटो, स्टार्टिंग से बताता हूँ। स्टार्ट होता है अपना प्रोफाइल स्क्रीनिंग से। प्रोफाइल स्क्रीनिंग से मालूम पड़ जाता है कि आ, पूरा वो चेक करते अपना रिज्यूमे विज्यूमे, मतलब रिज्यूमे शॉर्ट लिस्टिंग और ये सब। फिर उसके बाद आता है अपना एप्टीट्यूड एग्जाम। तो मेरा एप्टीट्यूड एग्जाम लिया गया था Google में and also in my company media dot net में। तो एप्टीट्यूड एग्जाम में मोस्टली वो लोग क्या पूछते हैं अपने को कि लॉजिकल रीजनिंग हो गया, कॉन्स हो गया, वर्बल एबिलिटी हो गया, डेटा इंटरप्रिटेशन एक्सेट्रा, वो सब पूछे जाते हैं। एमसीक्यूज क्वेश्चन देते हैं। और हाँ, आ, आ, कुछ कुछ कंपनियों में हमें एसक्यूएल हो गया या फिर एक्सेल हो गया, बहुत रेयरली पाइथन भी होता है कि उसका मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी पूछा जाता है। तो और प्लीज़, और ये जो मेरा हुआ था ना वो सब ऑनलाइन हुआ था, ऑफकोर्स कॉपी करने की कोशिश मत करो, उन्हें सब पता रहता है। मेरा Interview बीट में हुआ था मीडिया डॉट नेट का और Google का, Google के प्लेटफॉर्म में हुआ था। ऐसा मत सोचो कि मैं चलो यहीं से उठा लूँगा, वहाँ से उठा लूँगा, ये करूँगा वो करूँगा, उन्हें सब मालूम पड़ता है, सब पैटर्न होता है, सब मालूम पड़ जाता है उनको। कैसे मालूम पड़ता है मैं आपको बाद में बताऊँगा। सेकेंड राउंड जो था वो था मेरा फर्स्ट राउंड ऑफ Interview. तो Google का और मीडिया डॉट नेट का मैं एक साथ मिला के ही आपको बताता हूँ। Google का जो लास्ट में, लास्ट राउंड में क्या हुआ था वो तो मुझे पता नहीं, बट मीडिया डॉट नेट में क्या होता मैं आपको बता देता हूँ। Interview में मुझे पूछा गया था logics, puzzles, SQL, data analysis पूछा था, एक्सेल पूछा था, एक्सेल में पिवट पूछा था, V lookups, lookups, formulas and function. In depth क्या पूछा गया था मैं आपको एंड में बताता हूँ। और गाइस एंड में एक बोनस टिप भी है आप सभी लोग के लिए। Round two, round two भी Interview था। Round 2 में मुझे पूछा गया था लॉजिक्स, एसक्यूएल, एक्सेल और उसके बाद उसके ऊपर बहुत हार्ड क्वेश्चन पूछे गए थे एसक्यूएल, एसक्यूएल और एक्सेल में। उसके बाद मुझे अलग-अलग क्वेश्चंस ऐसे भी पूछे गए थे जो एक्चुअल में एक पर्टिकुलर एसक्यूएल के इसमें ही सॉल्व किया जा सकता था। जैसे कि मैंने माई सीक्वल किया था और मैंने एसक्यूएल लाइट किया था, बट कुछ क्वेश्चन ऐसे थे जो सिर्फ पोस्टग्रे एसक्यूएल में सॉल्व किए जा सकते थे। और मैं आपसे यही कहना चाहूँगा, तो हो सके तो माई एसक्यूएल और पोस्टग्रे एसक्यूएल ही कीजिए, एसक्यूएल लाइट मत करो। बहुत सारे फंक्शन या बहुत सारी चीज़ें जो होते हैं वो उसमें अवेलेबल नहीं है या फिर आप नहीं कर पाओगे। सेकेंड है, आ, हाँ, तो ये सेकेंड राउंड ऑफ Interview में मुझे अपने प्रोजेक्ट के बारे में और पूछा गया था कि क्या प्रोजेक्ट है, कैसा है, क्या नहीं है, फुल इन डेप्थ पूछा गया था। और क्यों data analysis ज्वाइन करना है, क्या नहीं, और ये भी बताया था कि शो कि आपने क्या अलग किया है, क्या नहीं किया है। ये था Round 2 में।
Round three sorry round four जो था, Round 4 था थर्ड राउंड ऑफ Interview, जो एक्चुअल में बहुत लंबा था गाइज। मैंने अपने पिछले वीडियो में बोला था कि Round 3 जो था मीडिया डॉट नेट का बहुत टफेस्ट था और बहुत लोग बोल रहे थे क्या झूठ बोल रहा है, इतना बड़ा Interview कैसे हो सकता है, दो घंटे के ऊपर कैसे जा सकता है, तेरा तो पंद्रह मिनट में हुआ रहेगा। मैं बताता हूँ कैसे। तो मुझे इसमें पूछा गया था guesstimate, root cause analysis, case study, okay. और आ, मुझे ये भी पूछा गया था कि आपने अपने साइड से कभी इनमें से तीनों में से, आ, मतलब मैंने जो एग्जांपल दिया ऐसे तीनों में से नहीं बोला था, बट इनमें से कोई भी चीज़ खुद से किया है क्या नहीं। उसके बाद उन्होंने एडटेक कंपनी होने के बारे में, उन्होंने मुझे एडटेक कंपनीज के बारे में कुछ क्वेश्चन पूछा कि क्या होता है, कैसे होता है, डी एन एस वगैरह, कितने लेयर्स वगैरह, सारे सारे नेटवर्किंग के ऊपर क्वेश्चन पूछे थे, सारे एडवर्टाइजिंग के ऊपर पूछे थे। उसके बाद मुझे पूछा था कि ओके हैवी ट्रॉल हो गया, Case Study और Case Study का एग्ज़ाम वगैरह ओवर ओवर ओके। तो ये था मेरे बहुत सारे राउंड्स के ऊपर वीडियो जो है वो अच्छे खासी बनी है, तो ये सब राउंड्स के ऊपर थे। अब इसमें से मैं आपको ईजीली बता देता हूँ कि एक्चुअल में कैसे सेग्रीगेशन हुआ था और क्या नहीं हुआ था। अगर बात किया जाए Puzzles के बारे में, तो ईच राउंड ऑफ Interview में Puzzles कुछ ज़्यादा ट्रिकी थे, मैंने कुछ लिखे भी रखे हैं। तो टू गिव एन मोटा मोटा आइडिया दिया जाए आप सभी लोग को कि क्या पूछा गया था, तो मैं आपको बताता हूँ कि let's and let's give an example like gold bar, okay. जैसे कि गोल्ड बार के ऊपर थे कि एक एम्प्लॉय है, एक एम्प्लॉय को ईच डे मुझे सिर्फ एक गोल्ड बार देना है, तो और मेरे पास टोटल सात मीटर लंबा गोल्ड बार है, एक एक मीटर का उसका ईच डे का पेइंग है, बट मुझे एक दिन हर दिन उसे एक ही आ, ये देना है, गोल्ड बार देना है। मतलब एक साथ एक एक, एक समझ रहे हो ना, एक एक ऐसे तीन कट मारने हैं और उसको इक्वल डे पे एक गोल्ड बार देना है। तो आप इक्वल तीन कट कैसे मारोगे और ईच डे कैसे उसे पे करोगे, ओके। आ, उसके बाद मुझे पूछा गया था आ, कि लेट्स एंड गिव एग्जांपल कि ओके वाटर के ऊपर पूछा था कि वही इतने बकेट ऑफ वाटर में इतना है, ये सब है, वो पूछा था। उसके बाद बर्निंग ऑफ रोप के क्वेश्चन पूछे थे। उसके बाद मुझे पूछा गया था कि twenty five five by five यानी कि ट्वेंटी फाइव हॉर्स रहेंगे तो उसमें से आप टॉप थ्री कैसे चूज़ कर सकते हो, ये बताओ। उसके बाद ट्रेन के ऊपर क्वेश्चन था कि एक साइड से ट्रेन इतने स्पीड से जा रही है, दूसरे साइड से ट्रेन इतने स्पीड से जा रही है, और एक हनी भी है जिसका आ, बोलते हैं ना कि ट्रैवलिंग स्पीड ये है, तो एक हनी भी कितने राउंड मार सकती है एक ट्रेन से लेकर दूसरे ट्रेन तक।
वो पूछा गया था फर्स्ट टू राउंड में, मतलब और भी पूछे गए थे बट ओके अटक रहा है शायद से, और भी पूछे गए थे बट मैं आपको इन डेप्थ बता नहीं सकता क्योंकि कंपनी पॉलिसी है कि हम वी कांट शेयर। ओके, उसके बाद आते हैं कि लेट्स गो, मुझे इसमें क्या पूछा गया था Interview में, अगर पूछा जाए तो क्या पूछा था Interview में? data analyst के ऊपर क्वेश्चन बहुत ही ट्रिकी थे। लेट्स गो लाइक कि हाइपोथेसिस टेस्टिंग के ऊपर मुझे पूछा था, हाइपोथेसिस टेस्टिंग के ऊपर बताओ, T test, Z test, chi test, उसके ऊपर बताओ, और सैम्पलिंग और different type of sampling, population और उसके ऊपर बताओ। ए बी टेस्टिंग के ऊपर पूछा था कि ए बी टेस्टिंग के ऊपर बताओ, और ए बी टेस्टिंग में आ, बोलते ना टेस्ट और जो वेरिएंट होता है या फिर कंट्रोल जिसे कहते हैं, बहुत सारे अलग अलग होते हैं, मेनली दो ही होते हैं, कंट्रोल और टेस्ट होता है। तो कंट्रोल और टेस्ट में बाइफर्केशन कैसा होना चाहिए, कैसा नहीं होना चाहिए, उसके आ, क्या इशू हो सकते हैं। बाद में मुझे टाइप वन टाइप टू एरर के बारे में पूछा था। ये कुछ थे और बहुत सारे इनडेप्थ वैसे पूछे थे कि क्लासिफिकेशन मॉडल, रिग्रेशन मॉडल के ऊपर, क्योंकि मैंने ए I am L भी किया था। अगर सेकंड हम जाते हैं कि let's give an example of a root cause analysis, तो Root Cause Analysis में बहुत ही ट्रिकी सवाल पूछा था, जिसको मतलब ऐसे बहुत सारे सवाल थे बट एक उसमें से ये था जिसे सॉल्व करने में टाइम गया था, वो था कि गिव एन एग्जाम्पल दैट एक फ्लिपकार्ट कंपनी है, फ्लिपकार्ट कंपनी में वो क्या गया है कि लोग आते हैं और बास्केट में ऐड टू कार्ट करते हैं सामान, बट चेकआउट नहीं कर पा रहे, क्यों नहीं कर पा रहे? तो उसको सॉल्व करने का भी एक तरीका है कि आप डायरेक्टली बोल नहीं सकते कि ये हो गया वो हो गया, नहीं, जस्टिफिकेबल आपको आंसर देना पड़ेगा। जैसे कि आप पूछ सकते हो कि ये कोई पर्टिकुलर डेमोग्राफिक में हो रहा है या फिर पर्टिकुलर डिवाइस में हो रहा है या नहीं। क्वेश्चन पूछना आना चाहिए आपको, क्योंकि आप जितना क्वेश्चन पूछोगे उतना ही आंसर आपके लिए सिंप्लीफाई होते जाएगा। उसके बाद कितने स्टेप्स होते हैं कि भाई रजिस्ट्रेशन पे, पेज हो रहा है, उसके बाद ऐड टू कार्ट करने के बाद क्या आता है, पेमेंट हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, कौन से पॉइंट में क्या हो रहा है, बाउंस रेट क्या है क्या नहीं है। तो इट वॉज दैट. उसके बाद Root Cause Analysis होने के बाद Guestimate Question पूछे गए थे कि गिव एन एग्जाम्पल दैट एक बहुत बड़े मॉल में uh, अगर आपको एटीएम बीचों बीच लगाना है तो वो एटीएम में कितना पैसा होना चाहिए, एक एटीएम होना चाहिए या दो एटीएम होना चाहिए। उसके बाद क्वेश्चन भी पूछने आना चाहिए आपको कि अगर पैसा ख़त्म हुआ तो आ, क्या मैं उसमें आ, पैसा भर सकता हूँ, तो नहीं, क्योंकि भाई बीच मॉल में लगा रहे हो तो सिक्योरिटी थ्रेटनिंग हो सकती है ना, क्योंकि एटीएम में शटर क्लोज किया जाता है बट मॉल में नहीं किया जा सकता। तो कितने एटीएम लगाने चाहिए, कितना पैसा डिपॉजिट होना चाहिए।
उसके ऊपर पूरा कि ऑन एन एवरेज मॉल में कितने बंदे आते हैं, सैटरडे संडे कितने आते हैं, टाइमिंग क्या होता है, कैसा नहीं होता, पूरे नंबर ऑफ पीपल निकालने के बाद आपको ये भी निकालना पड़ता है कि कितने बंदे पुअर में है कैटेगरी में आते हैं, कौन से रिच कैटेगरी में आते हैं, किसके पास डेबिट कार्ड है, किसके पास क्रेडिट कार्ड है, किसे कैश की ज़रूरत होती है, एक बंदा कितना ऑन एन एवरेज कैश निकालता है, वो सभी है। उसके बाद एक पेट्रोल पंप के ऊपर पूछा गया था कि let's and give an example कि पेट्रोल पंप कंपनी है, उसने सोचा कि रूरल एरिया में पेट्रोल पंप की एक कंपनी खोली जाए और एक अर्बन एरिया में खोली जाए, तो वहाँ पे उसने आ, उसका दोनों रीजन में सबसे ज़्यादा उसको पैसे कहाँ पे मिलेंगे, फिर उसके ऊपर हम जान सकते हैं कि okay let give an example कि डीजल का यूज़ कहाँ पे ज़्यादा होता है, हमें वो एस्टिमेट निकालना पड़ता है। उसके बाद कहाँ पेट्रोल यूज़ होगा, कहाँ सीएनजी यूज़ होगा, वेटिंग ऑफ अ लाइन, कितने कंपटीशन है कितने नहीं है उसके ऊपर। और फ्रॉम my side अगर उन्होंने भी पूछा कि आपने कुछ किया था, तो यस मैंने किया था, मैंने ऊबर के ऊपर Case Study Case Study किया था। तो ऊबर के ऊपर Case Study करने के बाद उन्होंने क्वेश्चन पूछा था what did you do, क्या नहीं है, तो मैंने उसमें कहा था कि आ, मैंने मैं सर्च कर रहा था डिफरेंट टाइप ऑफ अ कंपनी कि किस कौन सी कंपनी ज़्यादा डूब रही है, तो उसमें से ऊबर था, क्यों डूब रही है, कैसा हो रहा है, आपका आउटकम क्या हो सकता है, आप हाइपोथेसिस दीजिए उसके ऊपर कि क्या इंप्रूवमेंट ला दिया जा सकता है। ऐसे वेरियस टाइप ऑफ क्वेश्चन मुझे थर्ड राउंड में पूछा था और वो बहुत बड़ा था, but I have clear it और उसके बाद मुझे जॉब मिल चुकी एज ए data analyst. तो आप सभी लोग को इसमें मैं एक ही चीज़ बता सकता हूँ कि फॉर फर्स्ट राउंड जो एप्टीट्यूड है वो आपको यूट्यूब में मिल जाएगा कहीं पर भी। और मैंने बहुत सारे Interview पहले से दिए थे तो मेरे लिए तो बहुत ज़्यादा ही ईजी था। और इंटरव्यूज़ ऑफ राउंड आपको विदाउट एक्सपीरियंस समझ नहीं आएगा कि exactly how to portray an answer. तो मैं कह रहा हूँ आप एक mock interview दीजिए, बहुत सारे mock interview दीजिए दीजिए, आपको समझ आ जाएगा। और इतने क्वेश्चन देख के डरने की कोशिश, मतलब ऐसा डर मत जाओ, एक बार प्रैक्टिस हाथ में आएगा ना तो आपको समझ आ जाएगा कि ऐसा क्यों है क्या नहीं है। और एक क्वेश्चन मुझे याद है कि कोरिलेशन और कॉजेशन के बीच में फ़र्क बताओ। तो जितने भी मैंने क्वेश्चन पूछे थे आप ट्राई कीजिए कि ये सारे क्वेश्चन खुद से सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। ऐसा समझिए कि मैं इंटरव्यूअर और ये सब क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा है पूछा इसके लिए मैंने किसी का आंसर बताया नहीं, कमेंट डाउन में बताओ। और दैट्स इट, इतना ही था। वीडियो को शॉर्ट रखते हैं, अब मैं चलता हूँ। गाइस मुझे प्लीज़, हाँ एक आप सभी लोग को देना था एक छोटा सा शॉर्टकट। तो शॉर्टकट ये था, मैंने ना Interview के टाइम पे, Interview के पहले ये सारी चीज़ें रट ली थी। इसमें से जैसे कि इंडिया की पॉपुलेशन है 1.4 बिलियन, वर्ल्ड की पॉपुलेशन है 7.7 billion, average people household कितने लोग रहते हैं इंडियन में, इंडियन हाउस होल्ड में तो चार, अर्बन में कितना डिस्ट्रीब्यूशन है thirty percent, seventy percent, literacy rate क्या है हर हर जगह पे, एज ग्रुप का segregation, lower caste middle class कैसे है, वो सब मैंने रख लिया था गाइस। तो इसके कारण मुझे जो Root Cause Analysis हो गया, Guestimate हो गया, ये सब में बहुत ज़्यादा हेल्प हो चुकी थी।
तो आप भी ये चीट आजमा के आप पढ़ सकते हो, चीट पढ़ सकते हो। मैंने कहा चीटिंग करो मत गाइस, सब मालूम पड़ता है उन्हें। तो प्लीज़ यही कहूँगा कि लाइक से सब्सक्राइब करो और होप आपको वीडियो अच्छा लगता है। और गाइस कमेंट डाउन बिलो में कहो यार ये एजुकेशन वाला चैनल थोड़ा बढ़ते जा रहा है अपना, कि एकदम एजुकेशन टाइप हो गया है कि भाई data analyst के बारे में बताओ और ये सब। तो क्या कहते हो, डेली व्लॉग्स लाया जाए क्या नहीं? डेली व्लॉग्स मतलब कि ऐसे कि average lifestyle of data analyst में या एज अ Fresher. तो कमेंट में बताओ यार आप इंटरेस्टेड हो कि नहीं, ताकि मैं वो टाइप की वीडियो भी बनाऊँ। तब तक के लिए लाइक से सब्सक्राइब करो। Thank you very much.